Hello everyone, तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक clachar से पांच ब्यूटीफुल एवरीडे Hair style. गर्मियों का मौसम आ रहा है तो हम लोग ढूंढते हैं कुछ अच्छा सा स्टाइलिश सा एंड इजी Hair style जो कि हम लोग एवरीडे में कर सकें, मार्केट जाते हैं तो कर सकें। तो इसी टाइप की Hair style मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ गई, बट अपने बालों पे नहीं, डमी के बालों पे बना रही हूँ। और इस तरीके से आप Self भी कर सकते हो बहुत ईजी तरीके से। अगर आपको Self देखना है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं अपने बालों पर भी बना के दिखा दूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले Hair style के लिए पहले मैंने इस तरीके से बालों को लिया है एंड सारे बालों को एक साथ पकड़ लिया है अच्छे से कॉम करके। ये डमी के बाल थोड़े से उलझ जाते हैं, बट आप खुद पे करोगे तो बहुत ईजिली बन जाएगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। ओके, तो यहाँ पे मैंने clachar ढूंढ ढूंढ रही थी मैं, और ये मेरी पिन रबड़ रबड़ ढूंढ रही थी, तो रबड़ मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। And makeup tutorial video, simple makeup, easy makeup tutorials video upload हो रखी है चैनल पे, तो अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके देख लीजिएगा। तो इस तरीके से बालों को ट्विस्ट करना है। पहले रबड़ ले लिया था बट रबड़ लगाना नहीं है। आप चाहो तो ऐसे भी करके यहाँ पे clachar ऐड कर सकते हो, बट इसमें थोड़ा सा आपका clachar ज़्यादा दिखाई देगा, तो इसके लिए आप मैं clachar ऐसे करके आप clachar के अंदर ही बालों को इंसर्ट कर सकते हो, बट दूसरी तरीके से करने के लिए कैसे करेंगे वो बता रही हूँ मैं। इस तरीके से बालों को ट्विस्ट करेंगे एंड ऊपर की तरफ ले जाके राउंड में इस तरीके से ट्विस्ट कर देंगे और ऐसे घुमा देंगे। ओके, ट्विस्ट करके सिंपली आपको घुमा देना है। ओके, और जैसे हमारा एट जूड़ा बनता है वैसे हमको इसको बना लेना है। नीचे के हेयर को नीचे की तरफ से ला के clachar में ऐड कर देना है या फिर you pin से ऐड कर दोगे। तो चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं। तो अभी सारे बालों को एक साथ कॉम कर रही हूँ ऊपर की तरफ से। तो अच्छे से कॉम करके यहाँ पे इस तरीके से बालों को मैं ट्विस्ट करूँगी। ट्विस्ट करके ऊपर की तरफ से इस तरीके से खींच के लाऊंगी बालों को एंड राउंड में इस तरीके से घुमा दूँगी। उसके बाद इस तरीके से सारे बालों को अंदर की तरफ इंसर्ट कर दूँगी और इसके बाद मैं लूँगी एक clachar और बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से लगा देंगे, जिससे कि एंड पार्ट और स्टार्टिंग स्टार्टिंग पार्ट जो था हेयर का वो पकड़ में आ जाए clachar के। और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग रहता है, इसमें आपको कोई रबर बैंड की ज़रूरत नहीं, सिर्फ एक clachar की मदद से ये खूबसूरत सा बन आप बना सकते हो। तो चलते हैं सेकंड Hair style की तरफ। सेकंड Hair style में हमको इस तरीके से ईयर के ऊपर से हेयर को उठाना है। ओके, इस तरीके से। ओके, दूसरी साइड भी साइड से भी सेम इसी तरीके से हेयर को लेना है। तो फर्स्ट और सेकंड जब मैं बना रही थी तो वो बन नहीं पा रहा था, तो चलिए अभी स्टार्ट कर दिया है मैंने। दो Hair style स्टार्टिंग में ख़राब हुए थे क्योंकि हम लोग ट्राई करते रहते हैं कि कुछ डिफरेंट बने, कुछ अच्छा बने, तो उसके लिए बिगड़ता भी रहता है। तो मैंने उसको वीडियो को कट नहीं किया था, इसी में ऐड कर दिया है। अब मैंने इस तरीके से आधे बालों को लिया है ईयर टू ईयर पार्टीशन करके और अच्छे से कॉम कर लिया है बालों को।
कॉम करके आपको करना क्या है, आपको सिंपली सारे बालों को अच्छे से कॉम करके इस तरीके से पकड़ना है एंड इसको ट्विस्ट करेंगे इस तरीके से। ट्विस्ट करके ऊपर की तरफ इस तरीके से पुल करना है, जिससे कि थोड़ा पफ का लुक आ जाए। उसके बाद आपको लेना है क्लचर, इस तरीके से करके आपको क्लचर लगा देना है यहाँ पे। तो यहाँ पे इस तरीके से क्लचर लगा दे रही हूँ मैं। ओके, अब सारे बालों को क्लचर वाले हेयर को पकड़ लेना है और नीचे से बाकी बालों को पकड़ लेना है इस तरीके से और अच्छे से कॉम करके ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। अच्छे से कॉम कर लीजिएगा इस तरीके से, जैसे मैं कर रही हूँ यहाँ पे। तो ऊपर की तरफ से कॉम करेंगे इस तरीके से और क्लचर के ऊपर से इस हेयर को लेके आएंगे इस तरीके से, हल्का हल्का ट्विस्ट करते हुए। और इसके बाद आप you pin से इसको साथ के साथ सिक्योर कर लीजिएगा, नहीं तो Hair style जो है वो खुल सकती है। इस तरीके से डबल ट्विस्टिंग करके और you pin से इसको सेट कर सेट कर दिया है। अब नीचे के बालों को सिंपली इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे और दूसरी साइड से लेके जाएंगे और इस तरीके से आप भी इस तरीके से अपने बालों पे भी बना सकते हो। और you pin से इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। और ये हमारा सेकेंड Hair style हो गया। You pin दो चार ऐड करनी है तो कर लीजिएगा। इजी है, Self है एंड आप एवरीडे में बना सकते हो, गर्मियों के लिए बेस्ट रहेगा। तो चलते हैं थर्ड Hair style की तरफ। थर्ड Hair style में हमको सारे बालों को इस तरीके से कॉम करना है और एक पोनी बना लेनी है। तो अच्छे से कॉम कर लिया है। अब इसमें एक रबड़ बैंड लगाएंगे। तो इस तरीके से रबड़ लगा रही हूँ मैं। रबड़ बैंड को थोड़ा टाइटली लगा लेंगे। ओके, जितना आपसे टाइट हो पाए उतना टाइट कर लीजिएगा। उसके बाद सिंपली इस तरीके से बालों को ट्विस्ट करेंगे जैसे मैं कर रही हूँ, और ट्विस्ट करके ऊपर की तरफ से लेके आएंगे इस तरीके से। और यहाँ पे लगाएंगे एक क्लचर, छोटा वाला, उतना बड़ा क्लचर नहीं लेना है। और बाकी बचे बालों को इस तरीके से ट्विस्ट करके दूसरी साइड से लेके जाएंगे और you pin से सिक्योर कर देंगे। ओके, तो ये हमारा fourth hair style sorry third hair style हो गया। चलते हैं चौथे Hair style की तरफ। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इसको भी आप डेली में, एवरीडे में गर्मियों के लिए ट्राई कर सकते हो।
चौथे Hair style की तरफ चलते हैं। चौथे Hair style में भी हमने पोनी बना रखी है। अब आधे आधे बालों को ले लेंगे टेलकॉम की मदद से। ओके, और बिल्कुल सेंटर में रबड़ बैंड के ऊपर क्लचर लगा देंगे। तो इस तरीके से पकड़ा है बालों को और बिल्कुल बीच में यहाँ पे क्लचर लगा दिया है, बड़ा वाला क्लचर। उसके बाद ऊपर के बालों को टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और आपस में क्रॉस करते हुए इस तरीके से हल्का हल्का ट्विस्ट करते हुए। कल मैंने Self clachar Bun hair style बताया था, तो अगर आपको Self वाला देखना है तो वो वीडियो जाके देख लीजिएगा। तो इस तरीके से दो you pin से मैंने एक साइड के बालों को सेट कर दिया, फिर दूसरी साइड को साइड के बालों को इस तरीके से लेके आई और फिर से यहाँ पे you pin से सेट कर दिया है। फिर से नीचे वाले पार्ट्स को भी टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे और सिंपली जिस साइड से ट्विस्ट किया उसी साइड से आपको ऊपर की तरफ लेके जाना है और you pin से इसको सिक्योर कर देंगे कुछ इस तरीके से। अब दूसरी साइड के हेयर को भी ऐसे ही ट्विस्ट करेंगे और दूसरी साइड से लेके जाएंगे और you pin से सिक्योर कर देंगे। ये भी काफ़ी प्यारा लग रहा है और काफ़ी इजी है, तो ये भी कोई भी बना सकता है, Self भी बना सकते हो। तो कैसा लगा आपको ये वाला Hair style कमेंट बॉक्स में बताएं। मुझे ये वाला ज़्यादा अच्छा लगा, सबसे अभी तक जितने बनाए सबसे इजी और सबसे अच्छा ये वाला Hair style मुझे लगा। आपको कौन सा अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलते हैं पाँचवें Hair style की तरफ। तो ये पांचवा Hair style था, सॉरी बीच में देख लीजिएगा आपने, पांच Hair style मैंने बता दिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.